एक बार गर्मी के दिनों में एक कौवा पानी की तलाश में यहाँ वहाँ भटक रहा था, लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं नजर आया। वो बहुत देर से उड़ रहा था और पानी ढूंढ रहा था। अब वो पूरी तरह थक चुका था।
हाय रे, कितनी गर्मी है और प्यास भी बड़ी जोर से लगी है। आज पानी ना मिला तो मैं कहीं मर ना जाऊं। थोड़ी देर आराम कर लेता हूँ।
वो एक मकान की छत पर जा बैठा। इतने में उसकी नज़र आंगन के कोने में रखे एक घड़े पर पड़ी। वो खुश हो गया।
अरे वाह, मिल गया पानी, जल्दी से जाकर पी लेता हूँ।
वो घड़े के ऊपर जाकर बैठ गया। घड़े में झांककर जब उसने देखा तो उसमें पानी तो था, लेकिन काफ़ी गहराई में था, जहाँ तक कौवे की चोंच भी नहीं पहुँच पा रही थी। वो निराश हो गया।
सामने पानी है लेकिन मैं पी भी नहीं पा रहा। अब क्या करूँ मैं, क्या करूँ, क्या करूँ?
वो किसी तरह उस घड़े का पानी पीने की तरकीब सोचने लगा। सोचते सोचते उसकी नज़र एक कंकड़ों के ढेर पर पड़ी। तभी उसके दिमाग की बत्ती जली।
आइडिया!
कौवा उड़कर उस कंकड़ के ढेर के पास जा पहुंचा। वहां से एक कंकड़ अपनी चोंच में उठाकर उसने वह घड़े में डाल दिया। एक एक करके उसने घड़े में काफ़ी कंकड़ डाल दिए। घड़े का पानी काफ़ी ऊपर आ चुका था
पानी काफ़ी ऊपर आ चुका है, अब मैं पानी पी सकता हूँ।
और वो घड़े का पानी पीने लगा। इस प्रकार कौवे ने अपनी बुद्धि और धैर्य का प्रयोग करके अपनी प्यास बुझाई। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि किसी भी कठिनाई से निकलने के लिए हमें अपने बुद्धि और धैर्य से काम लेना चाहिए।
Please like, share and subscribe.